हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel RNCC nursing online coaching and online test series. तो आज से अपनी जो क्लासेज रहेगी वो रहेगी अपने राजस्थान सीएचओ को लेके, जहां पर हम राजस्थान सीएचओ के प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज को अप, अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर यहाँ पे सोल्व करेंगे उनको, और उनसे रिलेटेड अपकमिंग एमसीक्यूज भी हम देखेंगे जो आने की संभावना है उनकी काफ़ी ज़्यादा रहेगी। साथ साथ में हम जो लगेगा कि हाँ ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है वो टॉपिक डिस्कशन भी यहाँ पे यूट्यूब पे आपको करवाया जाएगा। एमसीक्यूज जो है वो ज़्यादा रहेंगे, टॉपिक डिस्कशन यहाँ पे कम रहने वाला है, ठीक है, क्योंकि जो है वो काफ़ी सिंपल सिंपल एमसीक्यूज रहते हैं, तो उनमें क्या है कि ज़्यादा कॉन्सेप्ट वाली जो है इतना ज़्यादा डीप में नहीं पूछता वहाँ पे एग्जाम आपको, तो सुपरफिशियल एग्जाम में आपको पूछते हैं, तो सुपरफिशियली अपने एमसीक्यूज रहेंगे, ज़्यादा डीप में हम, हम नहीं जाएंगे, क्योंकि जिस प्रकार से प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स हुए हैं अब तक उनमें काफ़ी सुपरफिशियली आपके टॉपिक को टच किया गया है, और इसी वजह से जो है वो मेरिट भी वहाँ की जो है वो काफ़ी हाई रहती है। ईजी एमसीक्यूज होंगे तो वहाँ पे मेरिट आपको हाई मिलेगी। तो इस प्रकार से जो है अपना यूट्यूब सेशन रहेंगे राजस्थान सीएचओ तक, ठीक है, कंटिन्यू यहाँ पे डेली क्लासेस ली जाएगी यूट्यूब के ऊपर। इसी के साथ ही आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़, राजस्थान सीएचओ के लिए डेली लाइव टेस्ट सीरीज जो है हमारे ऑफिशियल ऐप पे, ऐप का क्या नाम है, आपको प्ले स्टोर पे RNCC सर्च करना है, वहाँ पर आपको एंड्रॉयड और प्ले स्टोर, आईओएस और प्ले स्टोर दोनों पे आपको वहाँ पे मिल जाएगी हमारी ऐप। तो वहाँ पर क्या हो रहा है, डेली राजस्थान सीएचओ के लिए टेस्ट सीरीज जो है वो यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है एक जनवरी से, एज पर पैटर्न एग्जाम, ठीक है, एज पर जो एग्जाम का पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग। टोटल कितने पेपर रहेंगे, टोटल सिक्सटी पेपर रहते हैं अपने यहाँ पे। और ये टेस्ट जो होंगे वो किस प्रकार से होंगे ये ध्यान में रखो, ये लाइव टेस्ट होंगे, ठीक है, आपको रियल टाइम एग्जाम का एक्सपीरियंस होगा यहाँ पे, आपको टेस्ट दोगे तो साथ में आपको लाइव रैंकिंग भी आपको मिलेगी, जितने बच्चों के अंदर जो है आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो उस हिसाब से, ठीक है। इसे हमने क्या कहा है, प्री सीएचओ टेस्ट, ठीक है। टोटल टू मंथ्स का यहाँ पे कंप्लीट टेस्ट का हमने प्लान बनाया है उसके अकॉर्डिंग। इसके अंदर क्या मिलेगा आपको, सबसे पहले तो rajasthan CHO special test series इस प्रकार से आपको इंटरफेस मिलेगा ऐप के अंदर। वहाँ पर जो है आपको डेली लाइव टेस्ट मिलेगा according to Rajasthan CHO pattern. कितने एमसीक्यूज रहेंगे, एटी टू हंड्रेड वहाँ पे एमसीक्यूज रहने वाले हैं। All live test available, multiple attempts after live, ठीक है। लाइव टेस्ट एक बार हो जाएगा, सपोज कि टेन ए एम पे हमने लाइव टेस्ट रखा है, उस वो उस टाइम आप नहीं दे पाए हो, बट उसके बाद में भी आप जो है आप टेस्ट वहाँ पे अपना कंटिन्यू कर सकते हो। डेली टॉप सेलेक्टेड एमसीक्यूज वहाँ पे जो है वो आपको प्रैक्टिस करवाई जाएगी वहाँ पे।
और ये जो इस प्रकार से अपना यहाँ पे कंटिन्यू रहेगा सिलेबस टेस्ट का, कौन से डेट को कौन सा टॉपिक का आपका टेस्ट रहेगा। जैसे फर्स्ट, फर्स्ट ऑफ जैन में क्या था, एनाटॉमी फिजियोलॉजी का था, उसके बाद में ओबीजी का था, उसके बाद में pre CHO exam special. Total यहाँ पे सीएचओ के एग्जाम्स के पैटर्न के अकॉर्डिंग यहाँ पे टेस्ट लिया गया। फिर बाद में वापस से डे बाय डे जो है हमने यहाँ पे अकॉर्डिंग टू डेट यहाँ पे सेट किया है कि उस दिन आपका, ताकि उससे पहले आप क्या कर पाओ, आपके टॉपिक को आप खुद से भी पढ़ सकते हो। उसके बाद में आप टेस्ट दोगे तो आपका जो है वो रिवीजन भी होगा और आपके अंदर वापस टेस्ट दोगे तो आपको पता भी लगेगा कि हाँ मैं इस टॉपिक मेरा कितना अच्छा है कितना अच्छा नहीं है, तो वहाँ पर भी आपको इसकी मदद मिलेगी। तो शुरू करते हैं आज के अपने एमसीक्यू को। फर्स्ट एमसीक्यू है अपना, A physician order IV potassium for a child with hypertonic dehydration. एक पेशेंट है जिसको क्या हुआ था, हाइपरटोनिक डिहाइड्रेशन हुआ था। फिजिशियन ने क्या ऑर्डर किया, आईवी पोटेशियम। पोटेशियम के अमाउंट भी यहाँ पे डिक्रीज हुआ होगा उसका साथ में, इसलिए। A nurse perform which of the following highest priority assessment before administering potassium. अब नर्स को जो है वो परफॉर्म करना है हाईएस्ट प्रायोरिटी असेसमेंट एडमिनिस्टर करने से पहले, क्या पोटेशियम के एडमिनिस्टर करने से पहले ऐसा कौन सा हाईएस्ट प्रायोरिटी असेसमेंट है जो उसे असेस करना होगा, परफॉर्म करना होगा। Taking the temperature, taking blood pressure, obtaining weight या फिर checking the amount of urine output. क्या रहेगा अपना आंसर यहाँ पे? टेम्परेचर देखेगी, ब्लड प्रेशर देखेगी, वेट देखेगी या फिर अमाउंट ऑफ यूरिन आउटपुट को यहाँ पे असेस करेगी। क्या पूछा है आपसे, बिफोर एडमिनिस्ट्रेशन पोटेशियम। तो देखो जब पोटेशियम है उसका जो है वो अगर टॉक्सिसिटी काफ़ी काफ़ी नेरोइंग रहती है उसकी थेरापेटिक डोज के, ठीक है, थोड़ा अमाउंट भी ऊपर नीचे होगा तो साइन सिम्टम्स आने लग जाएंगे। इसलिए आपको क्या ध्यान में रखना है, पोटेशियम का लेवल अगर हम क्या दे रहे हैं, आईवी पोटेशियम दे रहे हैं, हो सकता है वो बच्चे के अंदर क्या हो जाए, डोज बढ़ जाए तो वो क्या करेगा, रिएक्शंस करेगा बॉडी के साथ में, टॉक्सिक इफेक्ट्स देगा। तो हमें पता लगाना है कि उसके जो है वो रीनल फंक्शंस किस प्रकार से हैं, प्रॉपर तरीके से काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। अगर नहीं कर रहा होगा तो बॉडी के अंदर इसका लेवल जो है वो बढ़ जाएगा, कार्डियक इफेक्ट लेके आएगा। सबसे पहली यहाँ पे प्रायोरिटी क्या रहेगी, option number D, checking the amount of urine output. यहाँ पर क्या करेंगी नर्स, यूरिन आउटपुट को यहाँ पे चेक करेगी पेशेंट के अंदर, ताकि वो समझ सके कि रीनल फंक्शन उसके नॉर्मल है। कभी भी पोटेशियम देने से पहले आपको रीनल फंक्शन टेस्ट आपको करवाना है, आरएफटी केएफटी आपको करवा लेनी है, ताकि आपको पता लगे कि हाँ किडनी प्रॉपर फंक्शन कर रही है, पोटेशियम का लेवल जो है वो मेंटेन करने में काम करेगी। The most common agent for causation of diarrhoea among children. Childrens के अंदर डायरिया कोज करने का मोस्ट कॉमन एजेंट क्या है? एडिनोवायरस, राइबोवायरस, रोटावायरस या फिर राइनोवायरस।
तो देखिए यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा रोटा वायरस, ठीक है। रोटा वायरस की अपन वैक्सीन भी देते हैं बच्चों को ताकि वो डायरिया ना करवा सके। तो रोटा वायरस जो है वो क्या होता है, एक प्रकार का आरएनए वायरस होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। आरएनए वायरस होता है, डबल स्टैंडर्ड आरएनए वायरस होता है। ये क्रोनिक डायरिया कोज करता है, एक्यूट नहीं करेगा। क्रोनिक डायरिया कोज कौन करता है बेबीज के अंदर, बच्चों के अंदर? तो आंसर क्या रहेगा आपका, rota virus. Route of transmission क्या रहता है इसका, तो आंसर क्या रहेगा, फीको ओरल रूट। इसी के सिमिलर एक एमसीक्यू और बनता है कि इकोलाई जो है वो किस प्रकार का डायरिया कोज करवाते हैं, उसका नाम क्या है, तो ट्रेवलर्स डायरिया। वो भी कौन सा, किस टाइप का इकोलाई, तो आंसर क्या रहेगा, पूरा आंसर क्या रहेगा, तो एंटेरो टॉक्सीजेनिक इकोलाई क्या कोज करवाता है, travellers diarrhoea. Which nursing action is most important while caring for a client after cardiac catheterization? कौन सा नर्सिंग एक्शन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा जब हम केयर कर रहे हैं क्लाइंट की after cardiac catheterization. Cardiac catheterization लगने के बाद में कौन सा नर्सिंग एक्शन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। Check the pulse distal to the puncture site, monitor electrocardiogram every 15 minutes, administer oxygen या फिर प्रोवाइड रेस्ट। क्या आंसर रहेगा अपना यहाँ पे? Which nursing action is most important while caring for a client after cardiac catheterization? तो देखिए यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर 1, ठीक है। हमेशा हमें क्या करना है, जहाँ पर हम पंचर करते हैं उससे डिस्टल साइड पे हमें क्या करना है, पल्स असेस करना है। फॉर एग्जाम्पल हमने क्या किया, यहाँ पर हमने पंचर किया तो हमें देखना है कि यहाँ वाले ऑर्गन्स को या फिर यहाँ वाले लिम्ब के पास में पल्स फील हमें हो रही है नहीं हो रही है। हो सकता है हमने पंचर करके यहीं पे वो ब्लीडिंग हो रही है, हेमेटोमा बन रहा हो, आगे ब्लड सप्लाई जो है वो डिक्रीज हो गई हो और आगे परफ्यूजन सही से नहीं हो रहा हो, तो वो आगे जाके क्लाइंट को नेक्रोसिस कर देगा ऑर्गन को। तो इसलिए हमेशा जब भी कार्डियक कैथेटराइजेशन करें उसके लिए हमें क्या करना है, check the pulse distal to the puncture site अपना क्या रहेगा, करेक्ट आंसर रहेगा। पूछा जा चुका है, एमसीक्यू है ये, ध्यान में रखना। Next MCQ, a 48 year old woman presents to presents to the hospital complaining of chest pain, tachycardia and dyspnea. On examination, heart sound are muffled. Which of the following assessment finding would support a diagnosis of cardiac tamponade? देखो क्या करना है हमें, ये कुछ हमें साइन सिम्टम्स बता दिए। अब हमें देखना है कि कौन सा असेसमेंट फाइंडिंग है वो सपोर्ट करेगा हमारे डायग्नोसिस बनाने में, किसके डायग्नोसिस के लिए, कार्डियक टेम्पोनेट के लिए। ए डेविएटेड ट्रेकिया, ट्रेकिया का जो है वो क्या होगा, डेविएशन होना। Absent breath sound to the lower lobes, pulse 40 with inspiration, blood pressure 140/80। क्या रहेगा अपना आंसर यहाँ पे? तो देखिए कार्डियक टेम्पोनेट जब होता है इसके अंदर क्या देखने को मिलता है आपको, एक्सेस फ्लूइड वॉल्यूम, कहाँ पर जो आपका, आ, पेरिकार्डियम जो लेयर होती है उसकी पेराइटल एंड विसरल लेयर पे, ठीक है, पेराइटल और विसरल लेयर पे क्या हो रहा है यहाँ पे, एक्सेस फ्लूइड वॉल्यूम यहाँ पे जमा हो रही है। नॉर्मल कितनी होती है, तो नॉर्मल होती है ट्वेंटी टू फिफ्टी एम एल यहाँ पर नॉर्मल रह सकती है, मगर इससे भी ज़्यादा हो रखा है तो वो क्या, किस कौन सी कंडीशन में आएगा, वो कार्डियक टेम्पोनेट कहलाएगा। फिर आप जब यहाँ पे हार्ट साउंड सुनोगे तो किस प्रकार का हार्ट साउंड आपको सुनाई देगा, तो वो आएगा मफल्ड हार्ट साउंड।
चेस्ट पेन होगा पेशेंट को, टेकिकार्डिया होगा, डिस्निया होगा, ठीक है, बाकी सारे साइन सिम्टम्स आएंगे। अब देखिए ऐसा कौन सा असेसमेंट फाइंडिंग है जो डायग्नोसिस में और ज़्यादा सपोर्ट करेगा हमारे। तो देखिए एक कंडीशन होती है इसी के अंदर जिसको हम बोलते हैं पल्सस पैराडॉक्स, ठीक है। पल्सस पैराडॉक्स क्या होता है, ड्यूरिंग इंस्पिरेशन क्या देखने को मिलेगा, हार्ट रेट डिक्रीज होगी। तो यह आपका आंसर रहेगा कौन सा करेक्ट यहाँ पे, पल्स 40 विद द इंस्पिरेशन, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं, पल्सस पैराडॉक्सस। ये कौन सी कंडीशन में देखने को मिलेगा आपको, कार्डियक टेम्पोनेड के अंदर, या फिर मैं यहाँ पे कह सकता हूँ पैराडॉक्सिकल पल्स, या फिर मैं इसी को कह सकता हूँ क्या, Kussmaul pulse, decrease in strength of pulse. Pulse के यहाँ पे स्ट्रेंथ भी कम होगी और हार्ट रेट भी यहाँ पे क्या देखने को मिलेगी, डिक्रीज देखने को मिलेगी, स्पेशली ड्यूरिंग इंस्पिरेशन। तो ये एक यहाँ पे क्या होगा और हमें एडिशनल डायग्नोसिस करने में मदद करेगा किसका, कार्डियक टेम्पोनेट के बारे में। अब देखिए इससे और क्या एमसीक्यू बनेंगे अपने। इस कंडीशन को जो है हम एक प्रकार से क्या कहते हैं, मेडिकल इमरजेंसी, क्योंकि यहाँ पर जो क्या हो रहा है पेशेंट को डिस्निया होता है, चेस्ट पेन होता है, ऐसा लगता है कि किसी ने नाइफ चेस्ट में डाल दिया हो, ठीक है, स्टेबिंग पेन यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसकी वजह से क्लाइंट को क्या होगा, सर्कुलेटरी फेलियर होगा और लास्ट में क्या आएगा, कार्डियक अरेस्ट आएगा, या फिर मैं कह सकता हूँ हार्ट अटैक आ जाएगा पेशेंट को अगर टाइमली इसको ट्रीट नहीं किया गया तो। अब देखिए ये आपका क्या है, सपोज ये आपका क्या है, हार्ट है, नॉर्मल यहाँ पे पैराइटल और विसरल लेयर के अंदर नॉर्मल फ्लूइड है। अब यहाँ पर जो है वो विसरल कैविटी के अंदर ज़्यादा मात्रा के अंदर यहाँ पे फ्लूइड एक्युमुलेशन हुआ है, तो हार्ट जो है वो प्रॉपर तरीके से डायस्टोल और सिस्टोल नहीं होगा। डायस्टोल और सिस्टोल नहीं प्रॉपर तरीके से नहीं होने से आपको क्या देखने को मिलेगा, डिक्रीज कार्डियक आउटपुट, और ये आगे जाके किसको कॉज कर सकता है, कार्डियोजेनिक शॉक को यहाँ पे, या फिर शॉक यहाँ पे डेवलप कर सकता है। अब देखो इससे एक और एमसीक्यू बनता है, एक वापस अगेन एक क्या आता है, ट्रायड हमें पढ़ने को मिलता है। तीन टाइप के स्पेशल सिम्टम्स यहाँ पे देखने को मिलता है। एक होता है लो ब्लड प्रेशर, जब कार्डियक आउटपुट कम होगा तो ब्लड प्रेशर कैसा आएगा, लो आएगा, तो लो ब्लड प्रेशर। सेकंड आपको क्या देखने को मिलेगा, muffled heart sound. And third आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, distension of jugular veins. तो ये जो हमें मेनली तीन सिम्टम्स हमें देखने को मिले हैं यहाँ पर, इस कौन सी कंडीशन में, पेरिकार्डियल टेम्पोनेट के अंदर, या फिर मैं कह सकता हूँ कहूँ इसको कार्डियक टेम्पोनेट के अंदर। इस साइन को हम क्या कहते हैं, इस साइन को हम क्या कहते हैं, ये होता है आपका, या फिर साइन नहीं बोल के इसे मैं क्या बोलूंगा, ट्रायड। तो इस ट्रायड का मैं नाम दूंगा यहाँ पे, सबने पढ़ रखा होगा बैक्स ट्रायड। तो बैक्स ट्रायड के बाद में पूछ रहा था आपसे, ऐसे भी एमसीक्यू आता है किसके अंदर होता है, कौन कौन से पार्ट होते हैं इसके अंदर, कौन क्या क्या साइन सिम्टम्स होते हैं, और एक्सेप्ट करके भी पूछ लेंगे कौन सा सिम्टम जो है वो बैक ट्रायड के अंदर इंक्लूड नहीं किया जाता है। तो स्पेशली कार्डियक टेम्पोनेट से यहाँ से काफ़ी अच्छा एमसीक्यू बना हुआ है, तो ये आप ध्यान में रखना यहाँ पे। Which of the following is most important to prevent the progress of disease in thromboangiitis obliterans, जिसे हम क्या कहते हैं, बर्जर डिजीज। तो एमसीक्यू में पूछा गया आपसे which of the following is the most important to prevent the progress of disease, कौन सा ऐसा फैक्टर है या फिर कौन सा ऐसा सिम्टम है या फिर ऐसा हम क्या करेंगे जिससे हम यहाँ पर प्रोग्रेस ऑफ डिजीज को हम क्या कर सकें, प्रिवेंट कर सकें। डिजीज कौन सी, बर्जर डिजीज, या फिर इसे हम क्या कहते हैं, thromboangiitis obliterans. Controlling blood pressure, blood pressure को कंट्रोल करने से क्या ये डिजीज कंट्रोल में आएगी। कंट्रोलिंग डायबिटीज, वेट रिडक्शन या फिर स्मोकिंग सेसेशन। क्या एमसीक्यू का आंसर रहेगा अपना? ऐसा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा जो प्रिवेंट कर सकता है डिजीज के प्रोग्रेस होने से? तो देखिए बर्जर डिजीज को प्रोग्रेस होने से प्रिवेंट करेंगे, क्या करेगा, स्मोकिंग सेसेशन, ठीक है, कंप्लीट स्मोकिंग आपको बंद रखनी होगी, तभी यहाँ पे जो है वो बर्जर डिजीज जो है वो कंट्रोल में आएगी, नहीं तो ये प्रॉब्लम कॉज करेगी। होता क्या है, स्लाइटली हम देखने वाले हैं, होता क्या है, chronic inflammatory vascular occlusive disease होती है ये, ठीक है। वेसल्स को यहाँ पे क्या कर देती है, यहाँ पे नैरोविंग हो जाती है वेसल्स की, mainly in Peripheral small and medium sized arteries and veins, इसे हम क्या कहते हैं, बर्जर डिजीज, ठीक है। और ये विंटर्स के सीजन के अंदर या फिर मैं कह, या फिर मैं कहूँ स्पेशली कब एग्रीवेट होती है, अगर कोई पर्सन जो लंबे टाइम से स्मोकिंग करता आ रहा है उसके अंदर धीरे धीरे ये प्रॉब्लम डेवलप होगी और स्पेशली विंटर सीजन इसका यहाँ पे एक्सर काफ़ी सीरियस सिम्टम्स हमें देखने को मिल सकता है। काफ़ी टाइमली इसको ट्रीट नहीं किया गया तो हम जो है पेशेंट को क्या करना पड़ सकता है, पार्ट को एम्पुटेशन भी करना पड़ सकता है। यहाँ पे ये क्या होगा, पेरिफेरल यहाँ पे आ, क्या कर देगी, वेस्कुलर ऑकल्सिव है, ठीक है, ऑकल्जन लेके आएगी, तो इसकी वजह से क्या होगा, decrease blood supply to feet and legs, ठीक है। और लंबे टाइम तक रहेगा तो कंप्लीट यहाँ पे ब्लड सप्लाई जो है वो कम हो जाएगी और फिर नेक्रोसिस होगा, इस्चेमिया होगा, फाइनल एम्पुटेशन करना पड़ सकता है यहाँ पे। तो स्मोकिंग एक प्रकार से क्या है, इसकी प्रोग्रेस से क्या कर सकता है, प्रिवेंट कर सकता है। इसी के सिमिलर एक कंडीशन और होती है जिसे हम क्या कहते हैं, थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस। तो थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस में क्या देखने को मिलता है आपको, फॉर्मेशन ऑफ थ्रोम्बस, और ये स्पेशली किसमें देखने को मिलता है, डीप वेंस के अंदर। इसके अंदर क्या होती है, मसाज यहाँ पे कॉन्ट्राइंडिकेट रहती है, ये एमसीक्यू यहाँ पे देखने को मिलता है। A postnatal mother receiving treatment for deep vein thrombosis should be watched for. एक पोस्ट नेटल मदर है, रिसीव कर रही है ट्रीटमेंट को, कौन किसके ट्रीटमेंट को, डीवीटी के ट्रीटमेंट को, उसको हमें वॉच करते रहना है कंटिन्यूसली। किसके लिए, डिसयूरिया, एकाइमोसिस एंड वर्टिगो के लिए, एपिस्टेक्सिस, हेमीयूरिया, हेमेचूरिया एंड डिसयूरिया के लिए, हेमेचूरिया, वर्टिगो एंड हेमेचूरिया के लिए, या फिर हेमेचूरिया, अकाइमोसिस और एपिस्टेक्सिस के लिए। पोस्ट नेटल मदर है, हो क्या गया था उसको, डीवीटी, हमने इसका ट्रीटमेंट चलाया। अब ट्रीटमेंट चलाते टाइम पे हमको क्या बातें हैं वो ध्यान में रखनी होगी, या फिर क्लाइंट को किसके लिए कंटिन्यूसली वॉच करना होगा।
तो देखिए, जब किसी क्लाइंट को डीवीटी होता है तो डीवीटी के ट्रीटमेंट के लिए हम क्या यूज में लेते हैं, एंटीकोगुलेंट। और यहाँ पे डीवीटी के अंदर एंटीकोगुलेंट ऑफ चॉइस क्या रहता है, तो आंसर क्या रहेगा आपका, हिपेरिन। अब किसी पेशेंट को हिपेरिन चल रहा है तो उसको ब्लीडिंग टेंडेंसीज हो सकती है, तो आंसर जो है आपका क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। हिमेचूरिया देखने को मिल सकता है, एकाइमोसिस देखने को मिल सकता है, एपिस्टैक्सिस के लिए आपको अवेयर रहना है, क्योंकि हम क्या चला रहे हैं, हिपेरिन चला रहे हैं, एंटीकोगुलेंट, ठीक है। जो क्या करेगा, जो डीप वेन के अंदर जो थ्रोम्बोस बन गया था वो इसको यहाँ पे क्या करेगा, डिजोल्व करने का काम करेगा। इसके अंदर साइन आता है क्या, होमान साइन, काल्फ मसल्स के अंदर पेन देखने को मिलता है यहाँ पे। इसी के सिमिलर एक कंडीशन और होती है जिसे अपन क्या कहते हैं, इंटरमिटेंट क्लाउडिकेशन। इंटरमिटेंट क्लाउडिकेशन में क्या देखने को मिलता है आपको, मसल स्पाज्म, क्रैम्प्स, फटीग। किसके अंदर, काल्फ मसल के अंदर। नॉर्मली कब, जब हम एक्सरसाइज करें, वॉक करते हैं या फिर लंबे टाइम तक स्टैंडिंग पोजीशन में रहते हैं, तो क्या होगा, काफ मसल के अंदर स्पाज्म आएगा, क्रैम्प्स आएगा, पेन फील होगा हमें, ठीक है। तो इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, इंटरमिटेंट क्लाउडिकेशन। किसमें देखने को मिलती है, थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस, बर्जर डिजीज, ठीक है। इस प्रकार की डिसऑर्डर्स के अंदर हमें ये चीज़ें देखने को मिलती है हमें, ठीक है। डीवीटी के अंदर भी देखने को मिल सकती है। और यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको हेपेरिन देते हैं डीवीटी के अंदर, ताकि जो एंटीकोगुलेंट की तरह काम करेगा, थ्रोम्बस को डिसॉल्व करने में हेल्प करेगा। इंटरमिटेंट क्लाउडिकेशन का ट्रीटमेंट कैसे होगा, रेस्ट प्रोवाइड करो पेशेंट को और अपने आप से ये सारे सिम्टम्स जो है वो ठीक हो जाएंगे। कॉमन कॉज का आपसे पूछे, कॉज क्या है, तो आंसर क्या रहेगा, आर्टीरियल इनसफिशिएंसी, ठीक है। आर्टीरियल इनसफिशिएंसी होगी तो वहाँ पे एक पेशेंट में क्या देखने को मिलेगा, इंटरमिटेंट क्लाउडिकेशन। और आर्टीरियल इनसफिशिएंसी होगी क्यों, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, अथेरोस्क्लेरोटिक ब्लॉकेज, ठीक है। कोई यहाँ पे फैटी सब्सटेंस का यहाँ पे क्या होगा, आके यहाँ पे जमा होंगे वेन्स के अंदर, जिससे अथेरोस्क्लेरोसिस होगा होगा वेन का, जिसकी वजह से क्या होगा, आर्टीरियल इनसफिशिएंसी देखने को मिलेगा, जिससे इंटरमिटेंट क्लाउडिकेशन होगा। किस प्रकार से ट्रीट होगा, रेस्ट कर दो, रेस्ट करवा दो, और तो ये क्या होगा, एक बार का ये ट्रीट हो जाएगा। बाकी वापस से अगर आप लंबे टाइम तक एक्सरसाइज करोगे या फिर लंबी वॉक करोगे, लंबे टाइम तक खड़े रहोगे, तो वापस से ये प्रॉब्लम आपको फेस होगी।
A nursing intervention in thrombophlebitis would be contraindicated. A nursing intervention in thrombophlebitis would be contraindicated. कौन सा नर्सिंग इंटरवेंशन जो है थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस की केस में क्या होगा, contraindicated. Maintaining strict bed rest, turning the patient from side to side, apply warm packs of the affected leg, massage the affected leg. Thrombophlebitis के अंदर कौन सा नर्सिंग इंटरवेंशन कॉन्ट्राइंडिकेट रखा गया है? तो देखिए थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस, ठीक है, थ्रोम्बस बनने की वजह से वेन के अंदर क्या हुआ है, इन्फेक्शन हुआ है। फ्लेबाइटिस का मतलब आप सभी जानते हो क्या होना, आइटिस का मतलब इन्फेक्शन होना, और वहां पे साथ साथ में क्या हो रहा है, थ्रोम्बस भी बना है। अब देखिए जब कौन सा एक्शन हमें कॉन्ट्राइंडिकेट रखना है तो हमारा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे क्या आएगा, करेक्ट आएगा, मसाज द अफेक्टेड लेग। जिस लेग के अंदर थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस है उसे हम क्या करेंगे, मसाज नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? सपोज यहाँ पर थ्रोम्बस था और हमने यहाँ पर क्या किया, अच्छे से मसाज की, तो ये थ्रोम्बस जो है वो आगे सर्कुलेशन के अंदर आ जाएगा। सर्कुलेशन के अंदर आने के बाद में ये क्या कॉज कर देगा या फिर इसकी क्या कॉम्प्लिकेशन होती है, तो आंसर क्या रहेगा आपका, पल्मोनरी एडिमा यहाँ पे डेवलप हो जाएगा, जो कि एक वापस से एक सीरियस कंडीशन हो जाती है क्लाइंट के लिए। इसके लिए क्या करना है आपको, मसाज द अफेक्टेड लेग आपको क्लियरली कॉन्ट्राइंडिकेट रखना है। सेकंड, और क्या रखना है आपको कॉन्ट्राइंडिकेट के बारे में बताऊं आपको मैं, तो और क्या रखना है, avoid pressure on knee and constructive dressing को हमें क्या करना है, अवॉइड करनी है। टाइट क्लोथिंग को अवॉइड करनी है, साथ में नी के ऊपर प्रेशर नहीं डालना है। सेकंड, और क्या करना है आपको, डोंट क्रॉस द लेग, एक दूसरे लेग्स को यहाँ पे क्रॉस नहीं करना है, ऊपर नहीं रखना है। ड्यूरिंग सिटिंग, स्पेशली कब, जब आप सीटिंग कर रहे हो लंबे टाइम तक या फिर आपको बैठना हो तो पैरों को जो है वो क्रॉस करके नहीं बैठना है, ठीक है। और आपको मॉनिटर करना है पल्मोनरी एडिमा के साइन सिम्टम के लिए, monitor sign symptoms of pulmonary oedema. और क्या करना है, इलास्टिक स्टॉकिंग्स को काम में लेना है ताकि जो है वो थ्रोम्बस और फ्लेबाइटिस बने ही ना। इस प्रकार से जो है अफेक्टेड लेग को आप क्या कर सकते हो, एलिवेशन कर सकते हो, मगर आपको मसाज नहीं करनी है। तो आंसर क्या रहेगा, option number D, massage the affected leg. Next MCQ, A 30 year old adult met with a motor vehicle accident 3 days ago. एक 30 साल का एडल्ट है, उसको क्या हुआ था, मोटर व्हीकल एक्सीडेंट हुआ था 3 दिन पहले, and has been diagnosed with fat embolism syndrome. अभी उसको क्या डायग्नोस हुआ है, फैट एम्बोलिज्म सिंड्रोम डायग्नोस हुआ है। Identify the type of fracture that has occurred. अब फैट एम्बोलिज्म कौन से टाइप के फ्रैक्चर के अंदर डेवलप होता है, femur fracture, vertebra fracture, carpal fracture या फिर रिब फ्रैक्चर। जिस प्रकार से पल्मोनरी एम्बोलिज्म होता है वो वहाँ पे पल्मोन जो आपका लंग्स के अंदर क्या पहुँच सकता है, एयर और साथ में थ्रम्बस। अगर लंग्स के ब्लड सर्कुलर ब्लड सप्लाई के अंदर आ चुके हैं तो वो वहाँ पर क्या करेंगे, एम्बोलिज्म की तरह काम करेंगे। अगर यहाँ पे कोई फैटी सब्सटेंस यहाँ पे अपनी लोकेशन से डिटैच होकर सर्कुलेशन के अंदर आ रहा है तो उसे हम क्या कहते हैं, एम्बोलिज्म। वो भी कौन सा, फैट एम्बोलिज्म। थ्रम्बस एक तरीके से एक जगह पे, आ, रहता है अटैच और एम्बोलिज्म ब्लड के अंदर मूव करता है, उस थ्रम्बस को हम क्या कहते हैं, एम्बोलिज्म। तो कौन से टाइप के फ्रैक्चर में फैट एम्बोलिज्म होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या रहेगा, फीमर फ्रैक्चर। ठीक है, इस फीमर फ्रैक्चर हो या फिर इसकी जगह आपको आंसर क्या मिलता, पेल्विस फ्रैक्चर। ठीक है, दोनों में ही यहाँ पे फैटी सब्सटेंस काफ़ी ज़्यादा होते हैं, इस वजह से क्या होगा, फैट एम्बोलिज्म सिंड्रोम जो यहाँ पे हो सकता है, ब्लड ब्रेन बैरियर में क्रॉस करके जो है वो आपको ब्रेन को अफेक्ट कर देता है एम्बोलिज्म, तो वो ब्रेन की सप्लाई को यहाँ पे रोक सकता है। फैट वहाँ पे काफ़ी, जो, अनडिजोल्वेबल सब्सटेंस होता है तो वो यहाँ पे एम्बोलिज्म की तरह काम करेगा, ब्लड सप्लाई को यहाँ पे रोकेगा, जिससे कि जो है वो क्लाइंट यहाँ पे शॉक की स्थिति के अंदर भी पहुँच सकता है। तो आंसर क्या रहेगा अपना, option number A, femur fracture. You are preparing a patient for major surgery. Which of the following medication the physician may remove from the medication order of this patient? एक पेशेंट को हम प्रिपेयर कर रहे हैं मेजर सर्जरी के लिए, तो कौन सी मेडिकेशन को जो है वो फिजिशियन क्या करेगा, रिमूव करेगा मेडिकेशन ऑर्डर से या फिर मेडिकेशन चार्ट से prior to the surgery. Surgery करने से पहले ऐसी कौन सी मेडिकेशन को जो है हमें स्टॉप करना होगा, डिजॉक्सिन, वारफेरिन, फेमोटिडिन या फिर फ्रूसेमाइड। तो देखिए यहाँ पर जो है आपका आंसर क्या करेक्ट रहेगा, वारफेरिन। ठीक है, वारफेरिन जो है वो क्या काम करती है, एंटीकोगुलेंट। तो ये क्या कोज कर सकती है, ब्लीडिंग टेंडेंसीज को बढ़ा सकती है, क्लोटिंग टाइम को यहाँ पे अफेक्ट करती है, ये कोगुलेशन पाथवे को अफेक्ट करती है।
ब्लीडिंग टेंडेंसी क्या कर देगी, इंक्रीज करेगी। सर्जरी के अंदर तो वैसे भी ब्लीडिंग होनी है, और पहले से क्या हो रहा है, वारफेरिन दे रहे हैं, कोगुलेशन पाथवे को क्या करती है, डिस्टर्ब करती है, तो और ज़्यादा ब्लीडिंग होने के चांसेस होते हैं। इसके लिए क्या करना है, वॉरफेरिन को अवॉइड करना होता है। अब देखिए एंटीकोगुलेंट हम दे रहे हैं, किसके लिए दे सकते हैं, हो सकता है उसको प्रोस्थेटिक वॉल लगाए गए हैं, बट आपको वॉरफेरिन तो नहीं देनी है। आप कौन से एंटीकोगुलेंट दे सकते हैं इस कंडीशन के अंदर, तो हिपेरिन। हिपेरिन आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवाया जा सकता है अगर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है तो, नहीं तो आपको एंटीकोगुलेंट देना ही नहीं है। अगर आपको देना है तो आप हिपेरिन दीजिए वॉरफेरिन की जगह पे। The nurse anticipate the following laboratory study to assess the therapeutic effect of the client taking heparin intravenously. Client को जो है वो हिपेरिन लगाया जा रहा है यहाँ पे। अब नर्स क्या कर रही है, लेबोरेटरी स्टडी कर रही है, असेस करना उसको क्या थेरापेटिक इफेक्ट पहुंचा नहीं पहुंचा हिपेरिन का बॉडी में, उसके लिए। तो नर्स जो है वो क्या लेबोरेटरी स्टडी को असेस करेगी, प्रोथ्रोम्बिन टाइम को, एपीटीटी को, हिमेटोक्रिट को या फिर हीमोग्लोबिन को। तो देखिए जब बात आती है हिपेरिन की तो हमेशा किसको आप मॉनिटर करते हो, एपीटीटी को। और वॉरफेरिन के टाइम पे किसको मॉनिटर करते हैं, आईएनआर को, पीटीआईएनआर को, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आंसर रहेगा आपका, एक्टिवेटेड पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन टाइम को हमें क्या करना है यहाँ पे मॉनिटर करना है। और उसके मॉनिटर करने से हमें पता लगेगा कि हिपेरिन का जो थेरापेटिक इफेक्ट जो है वो कितना आया है, किस प्रकार से फंक्शन कर रहा है हिपेरिन। चलिए आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। Thank you. When caring for a pregnant client with lactose intolerance, the nurse should pay special attention to the client's need for. क्या पूछा गया आपसे फर्स्ट एमसीक्यू में, जब आप केयर कर रहे हो एक प्रेग्नेंट क्लाइंट की, उसको प्रॉब्लम क्या है, लैक्टोज इंटॉलरेंस उसको कंडीशन है। अब nurse should pay special attention the client's need for. अब जो है वो नर्स को यहाँ पे कौन सी स्पेशल अटेंशन रखनी होगी क्लाइंट की नीड को लेके, ठीक है। ऑप्शंस में से कौन सी ऐसी क्लाइंट की नीड रहेगी जो यहाँ पे फुलफिल नहीं हो रही है लैक्टोज इंटॉलरेंस होने की वजह से, तो कौन सी नीड पे अटेंशन रहेगा? आयरन, फोलिक एसिड, कार्बोहाइड्रेट्स या फिर कैल्शियम। लैक्टोज इंटॉलरेंस का पेशेंट है, उसके अंदर कौन से एलिमेंट की कमी रहेगी जिसकी वजह से नर्स को जो है यहाँ पे स्पेशल अटेंशन देना होगा? आयरन, फोलिक एसिड, कार्बोहाइड्रेट या फिर कैल्शियम। तो देखिए लैक्टोज इंटॉलरेंस यहाँ पर किस प्रकार से हुआ, इस कंडीशन में होता क्या है, patient is inability to digest lactose. अब जब लैक्टोज को प्रॉपर तरीके से डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा तो किसकी डिफिशियंसी की वजह से वो डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा? Due to deficiency of lactase enzyme. तो आप कह सकते हैं लैक्टेज एंजाइम की डिफिशियंसी की वजह से जो प्रॉब्लम होगी उसे हम क्या कहेंगे? Lactose intolerance. अब जब फिर जो है क्लाइंट को अगर लैक्टोजन वाला फूड दिया जाएगा तो क्लाइंट के अंदर कौन से क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन यहाँ पे देखने को मिलेंगे? पेशेंट को क्या होगा? एब्डोमिनल पेन होगा, डायरिया होगा, किस प्रकार का वाटरी डायरिया देखने को मिलेगा। इसके अलावा और क्या देखने को मिलेगा? नोजिया, वॉमिटिंग हो गया अपना, आ, इसके बाद में ब्लोटिंग देखने को मिलेगी उसके एब्डोमेन के अंदर। तो इस प्रकार के साइन सिम्टम्स जो है पेशेंट के सामने आएंगे। तो इसका मैनेजमेंट करोगे किस प्रकार से, तो आप क्या दोगे? एमसीक्यूज बना बता रहा हूं मैं डायरेक्ट। मैनेजमेंट करोगे तो क्या दोगे? लैक्टोज फ्री डाइट, ठीक है। और जो अगर मदर है वो ब्रेस्ट फीडिंग करवा रही है तो उसको बताना है, अगर बेबी को लैक्टोज इंटॉलरेंस है तो मदर को एजुकेट करना है कि वो लैक्टोज फ्री डाइट कंज्यूम करे। अब देखो लैक्टोज जो होते हैं वो कौन से फूड प्रोडक्ट में देखने को मिलता है, तो ये आते हैं आपके डेयरी प्रोडक्ट के अंदर। अब डेयरी प्रोडक्ट के अंदर सबसे ज़्यादा क्या होता है? लैक्टोज होता है। साथ में ही पेशेंट को हमें क्या नहीं करना है? लैक्टोज नहीं देना है। जब आप लैक्टोज नहीं दोगे तो लैक्टोज साथ में आप क्या नहीं दे रहे हो उसको, डेयरी प्रोडक्ट में भी हमने क्या कर दिया, बंद कर दिया। डेयरी प्रोडक्ट में क्या रिच होता है? कैल्शियम। तो आपका आंसर क्या रहेगा इस एमसीक्यू के अंदर कि भाई यहाँ पर क्या होगी, पेशेंट के अंदर कैल्शियम डिफिशियंसी होगी। इसके लिए क्लाइंट को नर्स क्या करेगी, स्पेशल अटेंशन यहाँ पे प्रोवाइड करेगी, क्योंकि उसको क्या है, लैक्टोज इंटॉलरेंस है, डेयरी फूड उसको नहीं देना है। डेयरी फूड के अंदर क्या रिच होता है, कैल्शियम रिच होता है, इसलिए वहाँ पर कैल्शियम फूड को उसको अवॉइड, कैल्शियम रिच डाइट उसको देनी पड़ेगी अलग से, ठीक है। आपसे क्या पूछा गया है, क्लाइंट्स नीड, ऐसी कौन सी क्लाइंट्स की नीड होगी जिसपे स्पेशल अटेंशन हमें देना होगा। Answer will be option number D, calcium.
A nurse admit a child to the hospital with a diagnosis by pyloric stenosis. On admission assessment, which data would the nurse expect to obtain when asking the mother about child's symptom? क्या पूछा गया आपसे कि हॉस्पिटल में नर्स ने डायग्नोस हुआ है कि पाइलोरिक स्टेनोसिस हुआ है, पेशेंट को एडमिशन असेसमेंट किया गया है। अब जो है वो कौन सा डाटा है वो नर्स एक्सपेक्ट करेगी कि मदर उसके बताएगी बच्चे के सिम्टम्स को लेके, कौन सा डाटा बताएगी जिससे क्या डायग्नोसिस होगा वहाँ पे, pyloric stenosis. Vomiting large amount of bile, projectile vomiting, watery diarrhoea या फिर इंक्रीज यूरिन आउटपुट। तो देखो ये जो एमसीक्यू है मैंने लास्ट क्लास के अंदर इससे रिलेटेड एमसीक्यू डिस्कस किया था मैंने कि वहाँ पर जो है वो बाइल वॉमिट के अंदर मिक्स नहीं होता है, नॉन बाइलस वॉमिटिंग देखने को मिलती है। तो वहाँ पर आपका आंसर क्या रहेगा इस एमसीक्यू में, तो ऑप्शन नंबर बी। डायरेक्ट मैं वेट नहीं कर रहा हूँ आपके आंसर का क्योंकि मैंने ये पढ़ा रखा है लास्ट क्लास में। वाटरी डायरिया यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा, इंक्रीज यूरिनरी आउटपुट भी यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि पाइलोरिक स्टेनोसिस में इस प्रकार के साइन सिम्टम्स हमें नहीं देखने को मिलते हैं। Coeliac disease also called gluten sensitive enteropathy, ठीक है, also called gluten sensitive enteropathy affect which part of GI tract. जो सीलियक डिजीज होती है उसे हम ग्लूटेन एंटेरोपैथी भी कहते हैं, ठीक है, एंटेरोपैथी भी कहते हैं। तो ये कौन से जीआई पार्ट को अफेक्ट करती है सबसे ज़्यादा, small intestine, duodenum, large intestine या फिर स्टमक। क्या रहेगा अपना आंसर, कौन से सबसे कौन से पार्ट को अफेक्ट करती है सीलियक डिजीज, क्या रहेगा अपना आंसर। तो देखिए जो सीलियक डिजीज होती है एकदम अपन शॉर्ट के अंदर देखेंगे इसमें होता क्या है। सीलियक डिजीज में क्या होता है, ये एक प्रकार से क्या है, ऑटो इम्यून डिजीज है। सबसे पहली बात तो ऑटो इम्यून डिजीज है। इसके अंदर होता क्या है, patient inability to digest ग्लियाडिन कर सकता हूं मैं, या फिर मैं यहाँ पे बता, लिख सकता हूँ ग्लूटीन प्रोटीन। होती किसमें है ग्लूटीन प्रोटीन? तो वीट में, ग्रेन्स के अंदर। तो ग्रेन्स में क्या आ जाएगा आपका? राई आ जाएगा, बार्ले, ठीक है, ओट्स वगैरह। ऐसी चीज़ों के अंदर क्या होता है, ग्लूटेन प्रोटीन ज़्यादा होती है, जो जाके क्या करती है, अपना ऑटो इम्यून सिस्टम को यहाँ पे क्या कर देती है, अफेक्ट करती है, जिससे कि एलर्जिक रिएक्शंस हमें देखने को मिलती है। और ये किसको आ, किसको अफेक्ट करती है? आंसर क्या रहेगा अपना? स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट को क्या करती है, अफेक्ट करती है। अब देखिए इसका ट्रीटमेंट कैसे करोगे, तो ट्रीटमेंट में आपको क्या देनी है, ग्लूटेन फ्री डाइट, जो मैंने आपको बताई थी। ये जो ग्रेन्स है यहाँ पर इंक्लूड नहीं करना है पेशेंट की डाइट में, नहीं तो उसको वापस से क्या होगी, एंटेरोपैथी होने के चांसेस वापस बढ़ जाएंगे। Which explanation is accurate regarding intussusception? Intussusception क्या होता है, उसके रिलेटेड कौन सी इंफॉर्मेशन जो है वो एक्यूरेट होगी, कौन सा एक्सप्लेनेशन जो है एक्यूरेट होगा। Kinking of the bowel into self, band of connective tissue compressing the bowel, telescoping of proximal loop to distal loop, protrusion of an organ through the wall that contains. Intussusception होता क्या है, इसके बारे में आपसे पूछा गया है। क्या रहेगा यहाँ पे आंसर? तो देखिए इंटुससेप्शन क्या होता है। इंटुससेप्शन का मीनिंग होता है टेलीस्कोप कर जाना। मतलब क्या होता है टेलीस्कोपिंग, मतलब telescoping movement of proximal part of intestine into distal part of intestine. Intestine का कोई प्रोक्सिमल पार्ट टेलीस्कोप कर रहा है, मूव कर रहा है डिस्टल पार्ट के अंदर, इसे हम क्या बोलते हैं, इंटुससेप्शन। आंसर कौन सा करेक्ट रहेगा? Option number C, telescoping of proximal loop to distal loop, ये इसका क्या रहेगा, करेक्ट आंसर रहेगा। इसकी वजह से आगे जाके पेशेंट को क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस होगी यहाँ पे, decrease blood supply, जिससे क्या होगा, नेक्रोसिस भी जो है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब यहाँ से एक और एमसीक्यू बनता है, स्टूल का अपीयरेंस किस प्रकार से देखने को मिलता है, तो ये होता है करंट जेली लाइक स्टूल। तो क्या आंसर रहेगा, करंट जेली लाइक स्टूल यहाँ पे देखने को मिलेगा। एक और यहाँ पे साइन देखने को मिलता है जिसे अपन कहते हैं डांस साइन। डांस साइन का क्या मीनिंग होता है, एम्प्टी राइट लोअर क्वाड्रेंट। जब आप क्वाड्रेंट के अंदर आप एब्डोमेन कैविटी को फील करोगे तो वहां पर आपको राइट लोअर क्वाड्रेंट यहाँ पे क्या हो जाता है, एम्प्टी फील होता है हमें, इसे अपन बोलते हैं डांस साइन। वॉमिटिंग कैसे आएगी यहाँ पर, नॉन बिलियस वॉमिटिंग यहाँ पे देखने को मिल सकती है इन स्टार्टिंग फेज। आगे जाके ये जो है वो बाइलस वॉमिटिंग में कन्वर्ट हो जाती है, इसीलिए यहाँ पर जो है वो आपको वॉमिटिंग से रिलेटेड एमसीक्यू नहीं पूछते हैं। क्या एमसीक्यू पूछते हैं, स्टूल का अपीयरेंस कैसा होता है यहाँ पर। सेकंड एमसीक्यू बनता है आपका कि होता क्या है, मीनिंग क्या है इंटुससेप्शन का, ठीक है। इस प्रकार से दो तीन साइन है यहाँ पर पूछे जाते हैं। इसके बाद में जो आपसे एमसीक्यू बनेगा यहाँ से, इसके डायग्नोसिस से नया एमसीक्यू बन सकता है। क्या एमसीक्यू बनेगा, जब आप एक्सरे करोगे तो एक्सरे में आपको किस प्रकार की एक रिंग साइन देखने को मिलेगा जिसे अपन बोलेंगे क्रिसेंट साइन। तो क्रिसेंट साइन किसमें देखने को मिलता है आपको, इंटुससेप्शन के अंदर। इसके अंदर कुछ नहीं होता है, जो प्रोजेक्टाइल टिश्यू होता है, ठीक है, जो सॉफ्ट टिश्यू होते हैं दूसरे के अंदर क्या होते हैं, टेलीस्कोप कर जाते हैं, वहां पर क्या प्रेजेंट हो जाती है, गैसेज यहाँ पे आके एक्यूमुलेट हो जाती है। तो साइन जो बनता है उस साइन को हम क्या नाम देते हैं, क्रिसेंट साइन। बेरियम एनिमा भी यहाँ पर आप प्रोवाइड करवा सकते हो डायग्नोसिस के अंदर। चलिए इस एमसीक्यू का आंसर था ऑप्शन नंबर सी। जरा डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे, ओवरव्यू में होना जरूरी है हर एमसीक्यू का। A parent tell a nurse, my 3 month old infant recently passed several stools that resemble clumpy red jelly. ठीक है, एक पेरेंट्स बता रहे हैं कि उसका 3 महीने का जो बेबी है उसको क्या हो रहा है, सेवरल स्टूल्स पास आउट हो रहे हैं और उस स्टूल का कलर कैसा है, क्लम्पी रेड जेली कलर का यहाँ पे स्टूल देखने को मिला है। Based on the information the nurse should suspect that the infant has developed. Nurse यहाँ पे क्या सस्पेक्ट करेगी कि बच्चे को क्या डेवलप हुआ है, coeliac disease, biliary disease, intussusception या फिर अल्सरेटिव कोलाइटिस। क्या रहेगा अपना आंसर यहाँ पे?
तो देखिए अभी मैंने लास्ट एमसीक्यू में आपको बताया था स्टूल कैसा रहता है यहाँ पर, red currant jelly stool. Currant का मीनिंग यहाँ पर क्या हो सकती है, पेशेंट को फ्रेश ब्लीडिंग हो सकती है, तो स्टूल का कलर कैसा देखने को मिलेगा, रेड देख, रेड देखने को मिलेगा। स्टूल के साथ में अगर यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, म्यूकस का भी यहाँ पे, आ, स्टूल के साथ में बाहर निकलेगा, तो स्टूल का जो है वो अपीयरेंस कैसा हो जाएगा, जेली अपीयरेंस, ठीक है। तो जेली अपीयरेंस किसमें होता है, मैंने अभी बताया था आपको इंटूससेप्शन के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या रहेगा, intussusception. Current करेक्ट आंसर क्या रहेगा यहाँ पर, intussusception. Which is the best advised by nurse to mother of a baby diagnosed with gastroesophageal reflux disease to decrease episode of vomiting. हमें क्या करना है, वोमिटिंग के एपिसोड को डिक्रीज करना है। कौन सी कंडीशन हुई है बच्चे को, जीआरडी, ठीक है, जिसके अंदर क्या होता है, वापस से रिगर्जिटेशन होता है, जो खाना खाता है या फिर जो मिल्क यहाँ पे, आ, बच्चा इंजेक्शन करता है वो बाहर निकाल देता है वापस से वोमिटिंग के थ्रू। तो आपका क्या आंसर रहेगा, बेस्ट एडवाइस क्या करोगे आप मदर को कि आपको जो है वो वोमिटिंग कैसे आप डिक्रीज कर, कर सकते हो यहाँ पर। Provide less frequent last feeding, उसको जो है वो लास्ट फीडिंग जो है वो, अ, लेस फ्रिक्वेंटली करवाइए। Not burp the infant during feeding, infant के दौरान बच्चे को जो है वो बर्प नहीं करो, ठीक है, पीठ को थपथपाना नहीं है यहाँ पे। गिव थिन फीडिंग, उसको काफ़ी थिन फीडिंग दीजिए, या फिर give thick feeding by adding rice cereals, ठीक है। क्या आंसर रहेगा यहाँ पे, जीईआरडी की कंडीशन है, रीगर्जिटेशन हो रहा है यहाँ पे बार बार, तो किस प्रकार से आप इसको मैनेज करोगे एज ए नर्स, आप जो है मदर को क्या एडवाइस दोगे यहाँ पे। देखिए जीईआरडी होता क्या है, cardiac sphincter and lower portion of इसोफेगस, वो उनकी जो मसल है वो कैसी होती है यहाँ पे, वीक होने की वजह से वो क्या कर देती है, जो इंटेस्ट जो अपना स्टमक का जो कंटेंट रहता है उसको वापस से रीगर्जिटेट होने के लिए अलाउ कर देती है। नहीं तो ये क्या होता है, एक बार जो फूड अपना स्टमक में आ जाता है तो ये क्या कर, स्पिंक्चर जो है वो स्ट्रॉन्ग अगर होगा, अपना वर्क प्रॉपरली करेगा, मसल्स लेयर इसकी वीक नहीं होगी, तो ये क्या कर, क्या करेगा, जो स्टमक कंटेंट है उसको वापस से रीगर्जिटेट नहीं होने देगा। मगर इस कंडीशन में क्या होता है कि जो यहाँ का जो लोअर पोर्शन होता है इसोफेगस का, दूसरा यहाँ पे जो कार्डियक स्पिंक्चर होता है उस, वो उस, आ, उसकी जो वॉल रहती है वो कैसी रहती है, वीक रहती है, जिससे कि स्टमक कंटेंट जो होता है वो बाहर निकल आता है, या फिर हम कह सकते हैं gastric content thus gastric content back into the oesophagus. इसे हम क्या कहते हैं, जी ई आर डी। तो इसके अंदर हमारा, जो हमें क्या करना है, मदर को यहाँ पे एडवाइस देना है। तो क्या एडवाइस दोगे, यहाँ पर मदर को बताना है कि उसको थिक फीडिंग दीजिए, थिक फीडिंग देंगे और साथ में राइस को उसके अंदर ऐड करेंगे, जिससे क्या होगा, फीडिंग जो है वो थिक बनेगी और जो है वो यहाँ पर जो है वो लोअर पोर्शन के अंदर आके वो क्या होगी, जमा होगी, ठीक है, जिसकी वजह से रीगर्जिटेट कर पाना उसको इतना ईजी नहीं होता है जितना थिन फीडिंग को या फिर लिक्विड डाइट को जल्दी वो बच्चा रीगर्जिटेट कर देगा, जबकि थिक फीडिंग को प्रॉपर तरीके से आ, या फिर रीगर्जिटेट करने में यहाँ पे प्रॉब्लम रहेगी उसको। इसलिए जो है वो एक तो बेबी के वेट भी यहाँ पे गेन होगा, बेबी को न्यूट्रिशन भी रिक्वायरमेंट होगी अगर यहाँ पे थिक फीडिंग उसको प्रोवाइड करेंगे तो। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं एमसीक्यू फॉर्म के अंदर, फीडिंग के बारे में लिखवा रहा हूँ मैं, thicken the formula and reduce the volume and frequency. इस कंडीशन में हमें क्या करना है, जो हम फॉर्मूला फीड देंगे यहाँ पे बच्चे को, वो यहाँ पर क्या करेंगे, उसको थिक करेंगे, राइस वाटर, राइस को उसके अंदर मिक्स करके, साथ में उसकी जो वॉल्यूम होगी, लाइक अगर उसको हंड्रेड एम एल हम डाइट दे रहे हैं एक टाइम, एक, एक टाइम पीरियड में, तो उसकी वॉल्यूम को हमें क्या करना है, कम करना है, क्योंकि थिक फॉर्मूला होता है उसको डाइजेशन में टाइम लगता है। इसलिए साथ में सपोज हम उसको थ्री आवर से खिला रहे थे, अब हम क्या करेंगे, उसको फाइव आवर से खिलाएंगे बच्चे को, ठीक है। उसकी फ्रीक्वेंसी भी क्या करनी है, डाइट की क्या करनी है, कम करनी है हमें। अब नेक्स्ट एमसीक्यू बनता है, वो बनेगा यहीं से, पोजीशन क्या देनी है, तो पोजीशन आपको देनी है left lateral position with head elevation thirty degree, ठीक है। हमें क्या करना है, लेफ्ट लेटरल पोजीशन देना है, साथ में हेड एलिवेशन को जो है वो थर्टी डिग्री तक हमें क्या करना है, यहाँ पे अप करके रखना है। तो ये यहाँ पे इस प्रकार से हम जो है जी ई आर डी को यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं।
Which nursing diagnosis should receive priority in the plan of care for a 3-month-old infant who has a salmonella infection? कौन सा नर्सिंग डायग्नोसिस है यहाँ पर जो प्रायोरिटी में रखा जाएगा, किस लिए? बच्चा है अपने थ्री, थ्री मंथ का, उसको इन्फेक्शन क्या है, साल्मोनेला का इन्फेक्शन है, तो कौन से नर्सिंग डायग्नोसिस को हम यहाँ पे प्रायोरिटी पे रखेंगे? वेट लॉस को, फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट को, स्लीपीनेस को, या फिर शाउटिंग एंड क्राइंग को। कौन सा नर्सिंग डायग्नोस को हमें क्या करना है, प्रायोरिटी पे रखना है। क्यों रखना है, बच्चे को क्या है, साल्मोनेला इन्फेक्शन है, तो कौन सा डायग्नोसिस यहाँ पे एज ए प्रायोरिटी पे रखेंगे हम। तो देखिए यहाँ पर अपना जो आंसर रहेगा वो रहेगा फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट। देखो बच्चों के अंदर जो है वो फ्लूइड वॉल्यूम यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है उसको मेंटेन बनाए रखने के लिए, क्योंकि बच्चों में ज़्यादा क्या रहता है, वाटर बच्चों के अंदर ज़्यादा देखने को मिलता है इन कंपेरेटिवली टू एडल्ट्स, ठीक है। इसलिए उसको जब भी कभी इन्फेक्शन होगा या फिर इस प्रकार के ऑप्शंस आपको मिले तो आपको क्या करना है, फ्लूइड वॉल्यूम पे उसके हमें करेक्शन करना है, ठीक है। क्योंकि वहाँ पर क्या होगा, इन्फेक्शन होगा तो क्या देखने को मिलेगा, देखिए फीवर होगा, फीवर होगा तो क्या होगा, डिहाइड्रेशन होगा बेबी को, फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट होगी। इसके अलावा और क्या हो सकता है, नोजिया होगा, वॉमिटिंग होगा। क्यों होगा, क्योंकि जो साल्मोनेला इन्फेक्शन है ये क्या करवाता है, आ, डायरिया, आ, हम कह सकते हैं वॉमिटिंग करवाता है, डायरिया करवाता है, या सिंपल लैंग्वेज में एक ही वर्ड में लिखें तो गैस्ट्रोएंट्राइटिस। तो गैस्ट्रोएंट्राइटिस के अंदर अब सब कुछ आ जाता है, डायरिया आ जाएगा, एब्डोमिनल क्रैम्प्स आ जाएगा, नोजिया आ जाएगी, वॉमिटिंग आ जाएगी। तो ओवरऑल यहाँ पे क्या डेवलप हो रहा है उसके अंदर, फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट डेवलप हो रहा है। इसी डायग्नोसिस को हमें क्या रखना है, यहाँ पे प्रायोरिटी रखना है, अपने आंसर को सेलेक्ट करना है यहाँ पे। तो यहाँ तक किसी के कोई डाउट्स नहीं रहने चाहिए, एमसीक्यूज काफ़ी ईजी हैं, ठीक है। और अपने अपकमिंग एग्जाम्स के अंदर इसी प्रकार के एमसीक्यू आपको पूछे जाएंगे, ज़्यादा आपको हार्ड एमसीक्यू नहीं पूछेंगे सीएचओज के अंदर और अपने एमएनएस के अंदर, ठीक है। थैंक यू सो मच। मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन के अंदर, जहां पर अगेन वापस से एमसीक्यूज फॉर्म के अंदर हम अपना नेक्स्ट सेशन रखेंगे अपन सीएचओज के लिए। तो बने रहिएगा अपने डेली सेशन के लिए। और जो बच्चे न्यू ऐड हो रहे हैं हमारे चैनल के साथ, चैनल से, वो हमारा चैनल को like, like and share and subscribe जरूर करके जाना। सब-, सब्सक्राइब में ऑल बटन पे जरूर क्लिक करके जाना, ताकि आपको हर नोटिफिकेशन का आपको वीडियो मिले, चाहे वो वैकेंसी अपडेट हो, चाहे हमारे डेली यहाँ पे, अ, एमसीक्यू सेशंस हो, या फिर हमारी कोई कम्युनिटी पोस्ट हो, ठीक है। क्योंकि हम यहाँ पे, अ, जो नर्सिंग से रिलेटेड जो हम यहाँ पे हर न्यूज़ को यहाँ पे पब्लिश करते हैं, चाहे वो एग्जाम हो, ठीक है, चाहे एग्जाम का रिजल्ट आ रहा हो, चाहे वो एग्जाम से रिलेटेड किसी प्रकार की न्यूज़ हो, ठीक है। तो आपको जो है वो अपडेट रहने के लिए आप जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और साथ-साथ में अपनी क्लासेस के लिए तो आपको सब्सक्राइब करना ही है, ताकि आपके डेली प्रिपरेशन हो सके एमसीक्यू, एमसीक्यूज़ को लेके। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। Thank you.